राधे राधे एवरीवन, आप देख रहे हैं Serial siyapaa, जहाँ पे हम देते हैं आपको आप के फेवरेट शोज़ की इंटरेस्टिंग अपडेट। वेल, आज रात के एपिसोड की शुरुआत होती है श्री कृष्ण के तैयार हो जाने के साथ, जहाँ पर वो राधा से ये कहते हुए नजर आते हैं कि तुम बताओ राधा, तुम्हारी क्या इच्छा है। राधा मन ही मन बात करती हैं और कहती हैं कि मैं जो चाहती हूँ वो ना हो तो ही अच्छा है, क्योंकि आज ये उत्सव पूरे परिवार का है, मेरा और तुम्हारा नहीं। तभी कृष्ण कहते हैं कि राधा की इच्छा मेरे लिए आदेश, जो राधा चाहती है वो पूरा ज़रूर होगा। यहाँ पर शाम काफ़ी ज़्यादा टेंशन में घूम रहा होता है कि पता नहीं श्री कृष्ण उत्सव के लिए मानेंगे या नहीं मानेंगे। राधा कहती है कि हाँ शाम, कृष्ण मान गया है, लेकिन तुम बस इतना सुनिश्चित करो कि जब तक मैं ना कहूँ तब तक तुम वहाँ पर किसी भी घर वाले को लेकर के मत आना। शाम कहता है क्यों ऐसा क्यों? तभी राधा कहती हैं मैं इतना तुम्हें आश्वासन देती हूँ कि आज का जो उत्सव होगा वो कभी भी तुमने नहीं देखा होगा और ना ही द्वारका वासियों ने देखा होगा। जितना मैं कह रही हूँ उतना करो, उसके पश्चात तुम्हें उत्सव के आनंद की अनुभूति अवश्य होगी। यहाँ दिखाया जाएगा कि शाल्व के जो गुप्तचर होते हैं वो बलराम को देख रहे होते हैं और आपस में बात करते हुए नजर आते हैं कि न जाने इस चूर्ण से क्या बनवाने वाले हैं बलराम, लेकिन हमें पता लगाना ही होगा, इसके लिए हमें आगे चलकर उससे बात करनी होगी। तभी गुप्तचर निकलकर सामने आ जाते हैं और कहते हैं कि हम द्वारका के व्यापारी हैं, कुछ समय के लिए बाहर गए थे, अभी लौटे हैं। प्रतीत होता है कि आप कोई विशाल और बहुत ही ज़्यादा सीक्रेट काम कर रहे हैं। तभी बलराम दाऊ को उनकी पहचान पर शक होता है और वो कहते हैं कि तुम द्वारकावासी हो, ऐसा प्रतीत तो नहीं होता, प्रतीत होता है कि तुम कोई गुप्तचर। शाल्व के भेजे हुए सारे गुप्तचर होते हैं वो पूरा आश्वासन देने का प्रयास करते हैं बलराम दाऊ को कि द्वारका वासी ही हैं और कृष्ण के नाम की सौगंध भी खा लेते हैं, जिसे सुनकर बलराम दाऊ पहले उस पर शक करते हैं लेकिन फिर मान जाते हैं। फिर वो कहते हैं कि हम भी इस कार्य में आपकी मदद करना चाहेंगे कि अगर आपकी परमिशन हो तो हम भी इन लोहारों की कुछ मदद कर दें। बलराम दाऊ कहते हैं तो ठीक है, देख क्या रहे हो, उठाओ हथौड़ा और शुरू हो जाओ। यहाँ पर ये दोनों उस मूसल के टुकड़ों को चूर्ण बनाने में उन लोहारों की सहायता करने लगते हैं, जिसे देखकर बलराम दाऊ भी प्रसन्न हो जाते हैं। यहाँ पर दूसरी तरफ दिखाया जाएगा कि माँ पार्वती महादेव को तैयार कर रही होती हैं राधा और कृष्ण के उत्सव में जाने के लिए, और तैयार होने के बाद महादेव बहुत ज़्यादा प्रसन्न होते हैं और कहते हैं वाकई में एक स्त्री जब पूरे मन से पूरे प्रेम से श्रृंगार करती है या करवाती है तो वो अद्भुत ही निकलता है। आगे महादेव कहेंगे कि चलो गौरी, अब हमारा चलने का समय आ गया है, इस अद्भुत दृश्य को देखने के लिए मुझसे रहा नहीं जा रहा। यहाँ पर दिखाया जाएगा कि सारी पूजा की साज सज्जा हो जाएगी, जहाँ पर कृष्ण कहेंगे राधा से कि चलो पहले हम महादेव को स्मरण करते हैं। राधा कहती हैं कि हाँ, तो फिर देर किस बात की, तो महादेव को प्रेम पूर्वक आमंत्रित करो, वो अवश्य आएंगे। जैसे ही श्री कृष्ण महादेव का आवाहन करते हैं, यहाँ पर माता पार्वती के साथ में भोलेनाथ उपस्थित हो जाते हैं और भोलेनाथ का यह नया रूप देख राधा और कृष्ण दोनों ही बहुत प्रसन्न होते हैं। राधा कहती हैं कि क्या बात है, आज तो आपके साथ में मेरी सखी गौरी भी आ गई, एक के बुलाने पर दो लोग आ गए, ये तो बहुत ही अच्छी बात है और आपका ये अद्भुत दिव्य दृश्य देख करके हमें बहुत ही अच्छा लग रहा है। महादेव कहते हैं कि जी अगर आप लोग इतने सुसज्जित हुए हैं इतने बड़े आयोजन के लिए, तो ऐसे में हमें तैयार होकर के आना तो अनिवार्य था और मेरा श्रृंगार स्वयं गौरी ने ही किया है। यहाँ दूसरी तरफ दिखाया जाएगा कि कैसे सभी द्वारकावासी उस स्थान पर पहुँचने वाले होते हैं जहाँ पर राधा और कृष्ण होते हैं। तभी शाम सबको रोकता है और रुक्मिणी कहती हैं कि पुत्र मुझे बहुत ज़्यादा आतुरता हो रही है, ऐसा क्या होने वाला है विशेष कि मुझे देखने के लिए रुका नहीं जा रहा। शाम कहता है कि नहीं, राधा माँ का आदेश है कि कोई नहीं जाएगा जब तक कि वो नहीं कहती। तभी यहाँ सब बात कर रहे होते हैं, पीछे से श्री कृष्ण बांसुरी की धुन बजाते हुए नजर आते हैं और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दृश्य नजर आता है क्योंकि श्री कृष्ण का श्रृंगार आधा द्वारकाधीश जैसा होता है और आधा ग्वाले जैसा। इधर बलराम दाऊ जहाँ पर होते हैं वहाँ पर श्री कृष्ण की बांसुरी की मधुर धुन सुनाई देती है और निषाद और बलराम दाऊ भी प्रसन्न हो जाते हैं। यहाँ कैलाश में स्थित गौरी भी बहुत ही खूबसूरत अंदाज से अपने भाई की बांसुरी का वादन सुन रही होती है और सारे देवता भी बहुत ज़्यादा आतुरता से वेट कर रहे होते हैं कि आखिर ऐसा क्या भव्य होने वाला है। तभी यहाँ पर बलराम दाऊ बहुत ही ज़्यादा खुश नजर आते हैं। तभी निषाद आता है और कहता है कि पिताश्री आप जाइए, आपके जाए बिना वो उत्सव अधूरा रहेगा, मैं यहाँ पर हूँ, आप निश्चिंत होकर के जाइए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, मैं सब संभाल लूँगा। बलराम दाऊ कहते हैं कि ठीक है पुत्र, मैं जाता हूँ, लेकिन ध्यान रहे इस कार्य में कोई भी लापरवाही नहीं होनी चाहिए, तुम सुनिश्चित करना कि पूर्ण कार्य तुम्हारी निगरानी में ही हो। और वो कह करके चले जाते हैं और निषाद यहाँ पर अपने पिताश्री को भेजकर सारा भार अपने ऊपर ले लेता है। यहाँ पर श्री कृष्ण गुलाल उड़ाकर के उत्सव का शुरू करते हैं माहौल और यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत नृत्य प्रस्तुत करने के बारे में बोलते हैं। श्री कृष्ण यहाँ पूरे द्वारका में होली जैसा माहौल बना देते हैं और पहले बजाते हैं बांसुरी और फिर राधा के साथ होता है बहुत ही खूबसूरत सा रास। पूरी द्वारका जश्न में डूबी होती है और radha krishna इतना सुंदर नृत्य करते हैं और शाम ढोल नगाड़े बजाता है या रुक्मिणी रेवती सभी लोग मिलकर के बहुत ही अच्छा नृत्य कर रहे होते हैं। या निषाद को भी पूरे उत्सव की धुन सुनाई देती है और वो एंजॉय कर रहा होता है। तभी वो जो गुप्तचर होते हैं वो कहते नजर आते हैं कि अरे ये क्या, पूरा परिवार उधर उत्सव में लीन है और आप यहाँ पर हैं, आप जाइए, हम यहाँ पर देख लेंगे। निषाद सोचता है कि ठीक है, वैसे भी मूसल का चूर्ण तो बन ही चुका है, अब ऐसे में दिक्कत क्या है। वो कहता है कि ठीक है, वैसे आप भी द्वारका वासी हैं, मैं आप पर भरोसा कर सकता हूँ, आप ध्यान रखिएगा कि कोई भी कार्य में कोताही नहीं होनी चाहिए। और निषाद भी वहाँ उत्सव में ज्वाइन करने के लिए निकल पड़ता है। यहाँ radha krishna नृत्य कर ही रहे होते हैं और तभी अचानक से एक अद्भुत रोशनी प्रकट होती है आकाश से। सभी लोग ऊपर देखते हैं और उन्हें समझ आता है कि यहाँ भोलेनाथ बहुत ही खूबसूरत सा नृत्य प्रस्तुत कर रहे होते हैं, जो उनका आनंद तांडव होता है, जिसे देखकर सभी मंत्रमुग्ध हो जाते हैं। यहाँ पृथ्वी पर श्री कृष्ण नृत्य करते हैं और आकाश में महादेव, जिसे देखकर सभी लोग यही कहते हैं कि सत्य कहा था राधा ने, ऐसा अद्भुत दृश्य ना कभी हुआ है और ना कभी होगा। इतना खूबसूरत उत्सव की कल्पना किसी ने नहीं की होगी। और यहाँ पर दोनों अपनी अपनी परफॉर्मेंस से सबको हैरान कर देते हैं।
जैसे ही ये फंक्शन ख़त्म होता है, सभी परिवार वाले खाने के लिए बैठते हैं, जहाँ पर शाम कहता है कि इतने अद्भुत दृश्य के बाद राधा आप सही कह रही थी कि ऐसा ना कभी हुआ है और ना हम में से किसी ने कभी एहसास किया है। ये अद्भुत था, अकल्पनीय था। तभी श्री कृष्ण को प्रेस करते हुए निषाद आता है और कहता है कि अरे वाह, इतने अच्छे उत्सव के बाद में अब छप्पन भोग का आनंद क्यों ना लिया जाए। बलराम दाऊ निषाद को देख करके काफ़ी ज़्यादा क्रोध में आ जाते हैं और उसे साइड में ले जाकर कहते हैं, मैंने तुमसे कहा था ना कि तुम कोई भी लापरवाही नहीं बरतोगे, तुम यहाँ पर वो सारा सामान छोड़ करके कैसे आए। यहाँ पर शाल्व शुक्राचार्य को डांटता है और कहता है कि ये देखो, ये गधों की तरह वहाँ मजदूरी कर रहे हैं, हमने इन्हें वहाँ बलराम की मदद करने के लिए भेजा है या फिर अपना कार्य पूर्ण करवाने के लिए। तभी निषाद कहता है कि पिताश्री, वहाँ पर सारे मूसल के टुकड़ों का चूर्ण बन चुका था, वैसे भी मेरे वहाँ होने से क्या फ़र्क पड़ता है। बलराम दाऊ निषाद पर बहुत क्रोध करते हैं। तभी साम आता है और उसका पक्ष लेता है और कहता है कि ताऊश्री, आप इसको इतना मत डांटिए, एक बड़े भाई होने के नाते मैं इसकी सहायता करूँगा। यहाँ शुक्राचार्य अपने गुप्तचरों को सूचना देते हैं और कहते हैं कि तुम्हें एक मूसल का टुकड़ा चुराना होगा, ध्यान रखना है सारे मूसल का चूर्ण नहीं बनना चाहिए। सेवक कहता है कि ये बहुत भारी है, मैं नहीं उठा पाऊंगा। तभी शुक्राचार्य कहते हैं कि मैं अपनी शक्ति तुम्हें दूंगा जिसकी सहायता से तुम इतना भारी मूसल का टुकड़ा भी उठा पाओगे। तब ये दिखाया जाता है कि जो गुप्तचर होते हैं वो अपनी पोटली में से कुछ ऐसी नशीला पदार्थ निकालते हैं जिसके बाद सभी लोग बेहोश हो जाते हैं और यहाँ पर वो मूसल का टुकड़ा चुरा करके अपने थैले में रख लेते हैं। और उधर दूसरी तरफ बलराम दाऊ, निषाद और सांब आ ही रहा होता है वहाँ पर जहाँ पर ये सारा कार्य चल रहा होता है। अंततः शुक्राचार्य कृष्ण को अलर्ट करते हुए नजर आएंगे कि कृष्ण, अब तुम्हारा अंत निश्चित है क्योंकि सारे मूसल का चूर्ण नहीं बना है। यही हो जाएगा आज रात के एपिसोड का एंड, जिसके बाद कल क्या होगा आपको बताएंगे नेक्स्ट रिपोर्ट में। वेल, ऐसे ही मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।